नमस्ते दोस्तों, आप सब लोग whatsapp यूज़ करते हैं राइट? लेकिन कभी-कभी दिक्कत होती है कि whatsapp हम यूज़ करते हैं और किसी को autoreply देना होगा तो ये फीचर तो हमारे पास नहीं है जी। हम autoreply कैसे कर सकते हैं किसी को, अगर हम बाइक पे है या फिर मंदिर में या फिर किसी मीटिंग में या फिर किसी काम में तो भी हम reply नहीं कर सकते, autoreply नहीं कर सकते, राइट? तो दोस्तों मैं आज आपके लिए यही ट्रिक लाया हूँ, तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो देखिए कि आप किसी को भी autoreply सेट कर सकते हो। मतलब जो भी हमें मैसेज करेगा उससे autoreply में हमारा मैसेज जाएगा ही जाएगा जी। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। इसके लिए पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में। जैसे आप प्ले स्टोर में जाओगे आपको सर्च करना autoreply for whatsapp जी। और जैसे आप सर्च करोगे यहाँ पे देखिए पहले ही सॉफ्टवेयर आपको आ जाएगा जिसकी रेटिंग 4.3 है और autoreply for whatsapp ये सॉफ्टवेयर का नाम है जी। 10,000 लोगों ने डाउनलोड किया है और रेटिंग भी बहुत ही अच्छी है 4.3। तो चलिए हम भी इसे इंस्टॉल करते हैं। जैसे हम इंस्टॉल करेंगे ये फोर, चार एम बी का सॉफ्टवेयर है जी और तुरंत डाउनलोड हो जाएगा जी। देखिए ये इंस्टॉल हो गया है और कंटेंट्स एड्स मतलब एड्स आ जाएंगे इसके बीच में, तो उसका ध्यान रखिए आप। चलिए इंस्टॉलिंग हो रहा है, देखिए इंस्टॉलिंग हो गया। हम इसे ओपन करते हैं जी। जैसे हम ओपन करेंगे यहाँ पे ये स्क्रीन आएगी, डिस्प्ले स्क्रीन जी। इससे हमें परमिशन देनी है सॉफ्टवेयर को कि वो हमारा मोबाइल यूज़ कर सकता है autoreply के लिए। चलिए हम इसे परमिशन दे देते हैं। यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया है ग्रांट परमिशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है जी। और यहाँ पे ढूंढना है whatsapp reply जी, ये देखिए, तो इसे हमें ऑन करना है और अलाउ करना है जी। ये हमारा ऑन हो गया है। अभी हम इसे बैक करेंगे। यहाँ पे आपको बैक का ऑप्शन ऊपर मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और बैक कीजिए। परमिशन ग्रांटेड, thanks जी। दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ओके, देखिए दोस्तों ये इसका इंटरफेस है, बहुत ही सिंपल इंटरफेस है और बहुत ही इजी है समझने के लिए जी। दोस्तों मैं आपको इसके बारे में सारी जानकारी देता हूँ। पहले देखिए यहाँ पे ऊपर reply टेक्स्ट, यहाँ पे जो भी हमें reply टेक्स्ट करना है वो हमें यहाँ पे टाइप करना है। अगर हम मीटिंग में है तो यहाँ पे लिखना है hi I am in a meeting जी। अगर हम बाइक पे तो hi I am on a bike, जो भी आपको लिखना है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो जी। I am in a meeting मैं लिख देता हूँ यहाँ पे और एक्सेप्ट करता हूँ जी। अभी देखिए दूसरा option auto reply threshold time for contact, मतलब ये 10 सेकंड आपको कितने टाइम में reply जाना चाहिए वो आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हो।
जी, इसे हम मिनिमम थ्री सेकंड तक ले सकते हैं और मैक्सिमम पंद्रह सेकंड तक ले सकते हैं। आपको जो भी टाइम रखना है आप रख सकते हो, उतने टाइम में ये सॉफ्टवेयर reply देगा ऑटो। जी, फिर यहाँ पे enable auto reply for groups, मतलब ऑटो ग्रुप्स के लिए भी एनेबल यहाँ से कर सकते हैं। जी दोस्तों, फ़िलहाल के लिए मैं इसे डिसेबल कर देता हूँ, वरना हर ग्रुप में मेरा मैसेज चला जाएगा जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। जी दोस्तों, और देखिए यहाँ पे ऑप्शन है एनेबल। जी, इसे एनेबल करना है आपको, और अगर आपको auto reply नहीं करना है, डिसेबल करना है, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक करके डिसेबल, यहाँ पर क्लिक करके डिसेबल करना है। जी, मैं इसे एनेबल कर देता हूँ। चलिए मैं अभी आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। मेरे मोबाइल में दो whatsapp है, एक डेमो whatsapp है और एक मेरा whatsapp है। मैं आपको डेमो whatsapp से मेरे ओरिजिनल whatsapp पे मैसेज करके बता देता हूँ और वहाँ से कैसे हमें reply आता है ये आप देख लीजिए। चलिए देखिए, ये मेरा डेमो whatsapp है और मैं मेरे नंबर को whatsapp कर रहा हूँ, हाय, और सेंड कर देता हूँ। जी, जैसे ही सेंड करूँगा देखिए वहाँ से reply auto reply आ चुका है, hi I am in a meeting. जी दोस्तों, ये आप किसी भी कॉन्टैक्ट के लिए सेट कर सकते हो। जी, सारे कॉन्टैक्ट्स के लिए आप आसानी से इसे सेट कर सकते हो। एक ही reply सबको जाएगा, मतलब आप बाइक पे हो, hi I am on a bike, इतना लिखोगे तो भी सारे whatsapp को ये मैसेज चला जाएगा जो भी आपको मैसेज कर रहा है। दोस्तों ये ट्रिक इसलिए मैंने बताई है क्योंकि बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है। जी, अगर वो बाइक पे होगा तो वो reply नहीं दे पाता, मीटिंग में होगा तो नहीं दे पाता, तो इसके कारण बहुत सारे अपने लोग, खुद के लोग टेंशन में आ जाते हैं। तो दोस्तों ये सॉफ्टवेयर आप ज़रूर यूज़ कीजिए। चलिए, मेरा आज का यही इन्फॉर्मेशन था। अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना मत भूलना। और thank you for watching my video. Have a nice day, enjoy day, thank you very much, bye bye.